हमारे पौरानिक मानेताओं के अनुसार त्रिप्रा सुर्ध नामक एक राक्षस ने समस्त धर्थी वासियों को परिशान कर रखा था और उससे त्रस्त हो करके सभी देवतागन भागवान महादिव की शरणे में पहुंचे थे भागवान शिव ने कार्थिक मास के पुरिमा के दिन ही त्रिप्रा सुर्ध नामक दैत्य का वद किया था उससे मुक्ति मिलने के बाद समस्त देवता भागवान शिव की प्यारी नगरी काशी में पहुंचे और वहाँ पर दीप प्रजुलित करके अपने खुशियों को व्य अधिक पुरिमा आठ नावंबर सम दोहजार बाइस को पड़ेगी लेखिन चुकि इस दिन चंद ग्रहाण का मान है और हमारी शास्त्र माननेताओं के अनुसार चंद ग्रहाण से नौ घंटे पूर्वा सूतक लग जाता इसलिए बरस्था के अनुसार साथ नावंबर दिन 17 दिन के बाष्षात कार्तिक पुरिमा को देव दिपावली मनाई जाती है चुकि आपको मैंने बताया याठ नौंबर को चंद ग्रहाण के कारण देव दिपावली एक दिन पहली मनाई जाएगी इस दिन ऐसी मानता है कि समस्त देवी देवता अपने नाना रुपों को धा परण करके माता गंगा के पतित पावन तट पर आ करके महादेव की अनुकंपा को प्राप्त करने के लिए दीपक प्रजलित करते हैं और उनसे आशिरवाद प्राप्त करते हैं इस दिन दीपदान का अत्यदिक महत्त है इसी मानता के अनुसार जन सामान्य देवी पर उतरना और उनके धर्षन करने के लिए काशी के धर्थी पर आते रहते हैं ऐसी बहनता है ना जाने किस रूप में नारायन मिल जाएं इसी को दिश्टिकत रखते हुए लोग काशी में दीपावली के इस पहुत्र आउसर को किसी भी हाल में खोना नहीं चाहते हैं और इस देव दीपावली के तिवहार पर बढ़ चड़ करके अपने योगदान को देते हैं मित्रों आप जानते हैं कि प्रदोस्काल में 14, 11, 21, 51 या 100 वाट आटे का दीपक अथवा मिट्टी का दीपक अथवा किसी भी प्रकार के पात्र में दीपक बना करके उसमें घी अथवा देल डाल करके माता गंगा के नदी के किनारे इसे जलाना चाहिए और अपने इष्ट देवी देवताओं का समरान करना चाहिए देव दीपावली के दिन समस्त देवी देवता आपके जीवन को मंगल मैं बनाएं ऐसी हमारी प्रार्तना है आप देख रहे हैं वाइदिक प् सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल नोटिफिकेशन को आल भी क्लिक कर लेजिए बहुत बहुत धन्यवाद